क्यों कहा जाता है निर्जिला एकादिशी को साल की सबसे बड़ी एकादिशी जानिये इसका महत्व आज मिल साथ है नमश्कार मैं हूँ सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीज्वल सनातन धर्म में एकादिशी के दिन भगवान विश्णू और मातालक्ष्मी की विशेश पूजा का विधान है सुख, शान्ती और सम्रिदी प्राप्त करने के लिए इस दिन व्रत रखा जाता है जेश्ट महा के शुक्ल पक्ष में आने वाले निर्जला एकादिशी सभी एकादिशी में सबसे महत्रपूर मानी जाती है इस बार निर्जला एकादिशी 18 जून मंगलवार को मनाई जाएगी इस वरत को देव वरत के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसमें सभी देपता, दानव, गंदर्व, नाग, यक्ष, नवग्रह के नरादी शामिल होते हैं वे अभी भगवान विश्टनु का शिरवात पाने के लिए वरत रखते हैं हिंदू केलेंडर के अनुसार इस बार जेश्ट महा के शुकल पक्ष की एकादिशी थी थी 17 जून सोमवार को सुभ़ 4 बचकर 43 मिनट पर शुरू होगी और ये मंगलवार 18 जून को सुभ़ 4, 7 बचकर 24 मिनट पर समापत होगी इस तरह निर्जला एकादिशी का वरत 18 जून को ही रखा जाएगा एक परानिक कथा के अनुसार दुआपर युग में महरिशी व्यास ने पान्डवा को निर्जला एकादिशी के महत्व के बारे में बताया था साथ ही पान्डवा को ये वरत करने की सलावी दी थी एकादिशी के पवित्र व्रत को नहीं रख पाऊंगा तब महरिशी व्यास ने कहा हे कुंति पुत्र यही धर्म की विशेश्टा है जो ना केवल सबका साथ देता है बलकि सबके अनुकूल साथन व्रत और नियमों को भी आसान बनाता है तुम्हें केवल जेश्ट मास के शुकल पक्ष की नर्जला एकादिशी का व्रत ही करना चाहिए इस व्रत को करने से ही तुम्हें वर्ष की सभी एकादिशीों का फल प्राप्त हो जाएगा तथा तुम्हें इस लोक में सुक और यश्ट मिलेगा तथा व्यकूंत धाम की प्राप्ती होगी तभी से वर्ष की 24 एकादिशीों का फल देने वाली इस महान नर्जला एकादिशी को भीम सेनी एकादिशी या पांडव एकादिशी कहा जाने रगा इस दिन नर्जल रहकर ओम नमो भगवती वासु देवाय का जाब करने वाला व्यक्ति कई जन्मों के पापों से मुक्त होकर श्रीहरी के धाम गो जाता है फिलाल के लिए इतना ही ऐसी और जानकारे के लिए आप देखते रहिए नेक्स नाइन स्पीच वेल तब तक के लिए धन्यवाद